Hi guys welcome back to my channel. इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपने स्मूथनिंग या रिबॉन्डिंग करवाई है तो उसके बाद कब तक आपको अपने बालों को नहीं बांधना है, कौन सी हेयर एसेसरी आपको यूज़ नहीं करनी है, अपने बालों पे कौन से रबर बैंड या क्लचर यूज़ नहीं करने हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते हैं कि हम स्मूथनिंग के बाद कब तक अपने बालों को खुला छोड़ें या कौन सी हेयर एसेसरी हम यूज़ करें जिससे हमारे बालों में कोई वेव ना आए। तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो हेल्पफुल लगेगी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते हैं कि हमने स्मूथनिंग करवाई है या रिबॉन्डिंग करवाई है, कब तक हम अपने बालों को खुला छोड़े, कौन सी हेयर एसेसरी हम यूज़ करें। जब फ्रेंड्स हम स्मूथनिंग करवाते हैं या रिबॉन्डिंग करवाते हैं तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा सिल्की सॉफ्ट लगते हैं, बालों में शाइनिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। बट अगर हम अपने बालों की अच्छे से केयर नहीं करते, अच्छे प्रोडक्ट्स हम अपने बालों पे यूज़ नहीं करते तो हमारे बालों पे एक वेव आ, आ जाता है, बेंड आ जाता है और हमारा हेयर फॉल भी काफ़ी ज़्यादा होना स्टार्ट हो जाता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा केमिकल वाले प्रोडक्ट्स हमारे बालों पे यूज़ किए जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा हमारे बालों को स्ट्रेट किया जाता है। उसके बाद आपको अच्छे प्रोडक्ट्स यूज़ करने चाहिए। स्मूथनिंग के बाद अपने बालों की अच्छे से केयर कैसे करें उसके रिलेटेड मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोस आपके आपके साथ शेयर की है। आप मेरे चैनल पे स्मूथनिंग के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियोस देख सकती हैं। जब हम स्मूथनिंग करवा लेते हैं, जब बॉन्डिंग करवा लेते हैं, उसके बाद ऑयलिंग भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वन मंथ के बाद आप ऑयलिंग कर सकते हैं। आप मेरे बालों की क्वालिटी देख सकते हैं, टेक्सचर देख सकती हैं। मैं अपने बालों की काफ़ी ज़्यादा अच्छे से केयर करती हूँ। कैसे मैं अपने बालों की केयर करती हूँ उसके साथ, उसके रिलेटेड मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोस आपके साथ शेयर की है कि मैं कौन से प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ, अपने बालों को कैसे बांधती हूँ, कौन सी हेयर एसेसरी यूज़ करती हूँ या कौन सा हेयर स्टाइल करती हूँ, सारी वीडियोस मैंने आपके साथ शेयर की है। तो मेन टॉपिक के आप जाते हैं फ्रेंड्स, कब तक आपको अपने बालों को नहीं बांधना है। जब हम स्मूथनिंग करवा लेते हैं, जब तक हमारा फर्स्ट वॉश नहीं हो जाता, जहाँ से हमने स्मूथनिंग करवाई होती है वहाँ से ही हमें अपना पहले हेयर वॉश करवाना पड़ता है। फर्स्ट वॉश वो ही करके देते हैं। तब तक आपको अपने बालों को बिल्कुल भी नहीं बांधना है, कोई हेयर एसेसरी यूज़ नहीं करनी है, ना ही कोई क्लचर यूज़ करना है, अपने बालों को कान के पीछे भी नहीं करना है। तो फर्स्ट वॉश जहाँ से आपने स्मूथनिंग करवाई होती है वो ही करके देते हैं। तो तब तक आपको कोई भी hair accessory, clutcher, hair band कुछ भी यूज़ नहीं करना है क्योंकि फ्रेंड्स इससे हमारे बालों में एक वेव आ सकता है, बैंड आ सकता है। तो जब आपने अपना फर्स्ट हेयर वॉश जहाँ से आपने स्मूथनिंग करवाई है, करवा ली है, उसके बाद आप कोई भी हेयर एसेसरी यूज़ कर सकती हैं। बट फ्रेंड्स ज़्यादा टाइटली अब आपको अपने बालों को नहीं बांधना है। वन मंथ तक तो आपको ज़्यादा अपने टाइट बालों को नहीं टाइटली बांधना है, ज़्यादा टाइट रबर बैंड यूज़ नहीं करनी है, ज़्यादा क्लिप्स आपको यूज़ नहीं करनी है। तो जब मेरा फ़र्स्ट हेयर वॉश हो गया था, उसके बाद मैं क्लचर यूज़ करती थी। जब मैंने कोई काम करना होता है, जब ऐसे स्क्रंचीज़ यूज़ करती थी। फ्रेंड्स, जो ये स्क्रंचीज़ होते हैं, इससे बिल्कुल भी आपके बाल नहीं टूटते। जब आप इसे अपने बालों में से निकालेंगे, एक भी बाल इससे आपका नहीं टूटेगा। तो ये मेरे पर्सनल फेवरेट है। आप भी अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है या बॉन्डिंग करवाई है, उसके बाद आप स्क्रंचीज़ ही यूज़ करें जब आपको कोई काम करना है। तो फ्रेंड्स, आप अपने बालों को ज़्यादा टाइटली ना बांधें, आप क्लचर यूज़ कर सकते हो। मैं ज़्यादा छोटा क्लचर भी यूज़ नहीं करती जब मैंने कोई काम करना होता है, क्योंकि ज़्यादा छोटे क्लचर से भी बाल इतने ज़रा अच्छे से नहीं बांधे जाते। मैं थोड़ा सा बड़ा क्लचर लेती हूँ। तो आप देख सकते हो वन मंथ के वन मंथ तक तो फ्रेंड्स ज़्यादा टाइटली आपको अपने बालों को नहीं बांधना चाहिए। जब आपने फ़र्स्ट वॉश करवा ली है, जहाँ से आपने स्मूथनिंग करवाई है, जो रिबॉन्डिंग करवाई है, उसके बाद आप क्लचर भी यूज़ कर सकती हैं, जैसे स्क्रंचीज़ यूज़ कर सकती हैं, बट ज़्यादा टाइटली बालों को नहीं बांधना आता। मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आता है कि हमने स्मूथनिंग करवाई है, रिबॉन्डिंग करवाई है, उसके बाद कब तक अपने बालों को हम खुला छोड़ें, कौन सी हेयर एसेसरी हम यूज़ करें। तो उसके रिलेटेड ही मैंने आपके साथ ये वीडियो शेयर की है। जब रात को आपको सोना है और तब भी आपको अपने बालों को खुला छोड़ के ही सोना है, क्योंकि रात को अगर आप ब्रेड बना लेंगे या क्लचर लगाएंगे या कोई स्क्रंचीज़ यूज़ करेंगे, तब भी आपके बालों में एक वेव आ सकता है। तो जब आपको अपने बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई लगे, रफ़ लगे, तो आप हेयर सीरम यूज़ कर सकते हैं। आप स्ट्रीक्स का हेयर सीरम ले सकते हैं, लॉरियल का सीरम ले सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स जब हम अपने बालों को ज़्यादा देर तक खुले भी रखते हैं तो हमें अपने बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई लगते हैं, फ्रीजी लगते हैं, क्योंकि स्मूथनिंग के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हमारे बालों को स्ट्रेट किया जाता है। तो आप इस स्ट्रीक्स का हेयर सीरम अपने बालों पर लगा सकते हैं। इंस्टेंटली एक बालों में शाइनिंग आ जाती है। हेयर के रूटीन में सीरम को आप ज़रूर ऐड करें जब आपने स्मूथनिंग या रिबॉन्डिंग करवाई है। नीचे जो बारे हमारे बालों की लेंथ होती है, एंड्स होते हैं, उस पर आपको ज़रूर हेयर सीरम को लगाना है। आप देख सकते हो इंस्टेंटली बालों में एक शाइनिंग आ चुकी है, सॉफ्टनेस आ चुकी है। तो सीरम को हेयर के रूटीन में आप ज़रूर ऐड करें। आप देख सकते हो बाल कितने ज़्यादा सिल्की लग रही हैं, सॉफ्ट लग रही हैं। तो सीरम को आप ज़रूर अपने बालों की लेंथ पे जो हमारे नीचे एंड्स होते हैं उस पर लगाएं। अच्छे प्रोडक्ट्स आप अपने बालों पे यूज़ करें। तो जब आपने स्मूथनिंग या रिबॉन्डिंग करवाई है, कान के पीछे बाल बिल्कुल नहीं आपको करने हैं, खुला ही बाल आपको ज़्यादा रखने हैं। अगर समर्स में आप स्मूथनिंग करवा रहे हैं तो क्लचर से अपने बालों को सिक्योर कर सकते हैं। तो विंटर्स में अगर आप करवा रहे हैं तो फ्रेंड्स ज़्यादा बालों को बांधने की नीड नहीं है वन मंथ तक। वन मंथ के बाद आप स्क्रंचीज़ यूज़ कर सकती हैं। तो बालों को फ्रेंड्स आपको ज़्यादा खुले ही रखना है, ज़्यादा बालों को आपको नहीं बांधना है। अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है या रिबॉन्डिंग करवाई है, इससे आपका काफ़ी ज़्यादा कम हेयर फॉल भी होगा। अच्छा प्रोडक्ट्स बालों पे यूज़ करने काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्मूथनिंग के बाद कौन से प्रोडक्ट यूज़ करें उसकी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की है। आपको बन भी बिल्कुल नहीं बनाना है। फ्रेंड्स हम स्मूथनिंग के बाद बन बना लेते हैं जब हमने कोई काम करना होता है, बट बन आपको बिल्कुल भी नहीं नहीं बनाना है। तो आप देख सकते हो मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ, एक मैसी बन आपको बनाकर दिखा रही हूँ, बट आपको बन बिल्कुल नहीं बनाना है। जब आपने कोई काम करना है तो आप क्लचर से अपने बालों को सिक्योर कर सकते हैं। खुले ही बालों, खुले ही बाल आप ज़्यादातर रखें जब आपने कोई काम करना है। आप देख सकते हो ऐसा बन आपको बिल्कुल भी नहीं बनाना है, इससे भी आपके बालों में एक वेव आ सकता है, एक बैंड आ सकता है। और अच्छे प्रोडक्ट्स आप बिल्कुल अच्छे यूज़ करें हेयर फॉल के लिए। लॉरियल की किट आप यूज़ कर सकती हैं अगर आपका काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, बाल काफ़ी ज़्यादा टूट रही हैं। लॉरियल की किट का फुल रिव्यू और डेमो मैंने आपके साथ शेयर किया है। अगर आप काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल से परेशान हैं तो आप लॉरियल की फुल किट ट्राई कर सकती हैं। वीडियो अच्छी लग रही है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप कोई भी हेयर के रिलेटेड या स्मूथनिंग के रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं। जो हमारे नीचे एंड्स होते हैं उस पर भी आप काफ़ी अच्छे से सीरम लगाएं। अगर आप इन बातों का नहीं ध्यान रखेंगे तो आपके काफ़ी ज़्यादा बाल पतले हो सकते हैं, आगे से आपके बाल काफ़ी ज़्यादा झड़ सकती हैं। अच्छे प्रोडक्ट्स बालों पे यूज़ करें, कौन सा शैम्पू आपको यूज़ करना है, कौन सा मास्क आपको यूज़ करना है, उसकी भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की है, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकती हैं। बायोलाज का भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा शैम्पू है और जो मैट्रिक्स के मैट्रिक्स के प्रोडक्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। Smoothening के बाद कोई भी आपको हेयर स्टाइल नहीं करना होता, ना ही आप ब्रेड बना सकती हैं। तो फ्रेंड्स आपको अपने बालों को ज़्यादा खुला ही रखना है, इन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग रहेंगे। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। ऐसे स्क्रंचीज़ ही आपको यूज़ करने हैं, ओनली टेन रुपीज़ में लोकल स्टोर से आपको मिल जाएंगे। इससे आपके बाल बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। वीडियो हेल्पफुल लग रही है, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.